तो सो हाय एवरीवन, स्वागत है आप सबका एक नए वीडियो में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को बताएंगे आईएम और IV injection के बारे में। तो दोस्तों जिन लोगों को पता है उन लोगों को पता ही होगा आईएम और आईवी क्या है। तो दोस्तों जिन लोगों को नहीं पता है मैं उन लोगों के लिए यह वीडियो बना रहा हूँ। आईएम का मतलब होता है इंट्रामास्कुलर, जो कि मांस में लगाया जाता है, और आईवी का मतलब होता है इंट्रावेनस, जो कि नस में लगाया जाता है। तो दोस्तों बहुत सारे ऐसे इंजेक्शन भी आते हैं जो कि आईएम और आईवी दोनों रहते हैं, और कुछ ऐसे इंजेक्शन आते हैं जो कि आईएम ओनली लिखा रहता है। अगर जिस इंजेक्शन में आईएम ओनली लिखा रहता है तो उसको हम ओनली वन यूज, उसको सिर्फ हम आईएम यानी कि इंट्रामास्कुलर में ही यूज करते हैं। और जिसमें आईएम और आईवी दोनों लिखा रहता है उस इंजेक्शन को हम इंट्रामास्कुलर में भी यूज कर सकते हैं और इंट्रावेनस में भी यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों और कुछ इंजेक्शन ऐसे भी आते हैं आईवी यानी कि इंट्रावेनस यूज ओनली वन, अगर उसमें आईएम और आईवी दोनों लिखा है तो आप दोनों जगह यूज कर सकते हैं। अगर सिर्फ आईवी यूज ओनली लिखा है तो उस इंजेक्शन को आप लोगों को सिर्फ इंट्रावेनस में यानी कि नस में ही लगाना है, उसको आप मांस में नहीं लगा सकते हैं अगर आईवी यूज ओनली लिखा है तो। तो दोस्तों ये होता है आईएम और IV injection के बारे में। तो ये अगर हमारी छोटी सी इन्फॉर्मेशन अगर आप लोगों को अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो अगले नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय।